नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Raj में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को डीएलएड सेकंड सेमेस्टर मैथ के मॉडल पेपर फाइव को हल कराऊंगा। इससे पहले मैंने फोर मॉडल पेपर हल करा दिए हैं, तो जो लोग अभी तक मेरे वो वीडियो न देखे हों तो बीटीसी सेकंड सेमेस्टर मैथ के प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वहां से आप लोग मेरे वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है माइनस एक और एक के बीच कितनी परिमेय संख्याएं प्राप्त की जा सकती हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस बार जो है इससे संबंधित क्वेश्चन आया था, यानी कि बीच की परिमेय संख्याएं ही निकालनी थी। उसमें कहा गया था कि सम इनके बीच की समदूरस्थ संख्याएं ज्ञात कीजिए। तो देखिए यहाँ पर कहा गया है कि कितनी परिमेय संख्याएं प्राप्त की जा सकती हैं, लेकिन जो है ये क्वेश्चन भी आता है कि जो है बीच की दो परिमेय संख्याएं या तीन परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। तो देखिए यहाँ पर तो इसका आंसर हो जाएगा कि माइनस एक और एक के बीच अनंत परिमेय संख्याएं प्राप्त की जा सकती हैं। लेकिन जब कहा जाए इसके बीच की दो परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए या इसके बीच की तीन परिमेय संख्याएं ज्ञात करिए, तो वहां पर क्या करना है, तो वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पर थोड़ा सा हिंट दिए दे रहा हूँ। तो चलिए देखते हैं। देखिए इसका आंसर तो हो जाएगा अनंत। देखिए बहुविकल्पीय में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि माइनस एक और एक के बीच में कितनी परिमेय संख्याएं प्राप्त की जा सकती हैं। ये क्वेश्चन किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। अगर पूछा जाए कितनी परिमेय संख्याएं प्राप्त की जा सकती हैं, चाहे जो भिन्न संख्याएं दी हुई हों, चाहे जो भिन्न दो परिमेय संख्याएं दी हुई हों, अगर उनके बीच की परिमेय संख्या अगर पूछा जा रहा है तो सीधे से आपको अनंत लिखना है। ज़्यादा सोचने विचारने की जरूरत नहीं है, सीधे से आप अनंत लिख दीजिए। और जब कहा जाए कि बीच की दो परिमेय संख्या या तीन परिमेय संख्याएं ज्ञात करनी है, तब वहां पर आपको करना क्या है कि जो दो परिमेय संख्याएं दी हुई हैं उनको जोड़ करके दो से भाग करना है। तो जैसे यहाँ पर इनके बीच की दो परिमेय संख्याएं पूछी जाती तो यहाँ पर माइनस का वन और प्लस का वन है, इसको क्या करते दो से भाग कर देते। तो यहाँ पर दो से भाग करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, माइनस प्लस आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा जीरो और जीरो बटे दो हो जाएगा। और जब जीरो बटे दो हो जाएगा तो जीरो का दो से भाग करेंगे तो कितना आएगा, तो देखिए जीरो का दो से भाग करेंगे तो आएगा जीरो। तो इस प्रकार से माइनस वन और प्लस वन के बीच की संख्या क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। यानी कि इसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं माइनस वन, जीरो और एक, इस तरीके से ये बीच की संख्या हो जाएगी। अब अगर हम चाहें तो इनके बीच की और भी परिमेय संख्या ज्ञात कर सकते हैं, यानी कि अब इसके और इसके बीच की ज्ञात कर लें और इसके और इसके बीच की ज्ञात कर लें। तो यहाँ पर देखिए तीन परिमेय संख्याएं माइनस एक और प्लस एक के बीच की हो जाएंगी। तो देखिए कैसे ज्ञात करेंगे, यहाँ पर माइनस वन और प्लस का जीरो बटे दो कर लेंगे तो यहाँ पर माइनस का एक बटे दो जो है परिमेय संख्या हो जाएगी, जो कि माइनस एक और एक के बीच की ही संख्या होगी। इसी प्रकार से अब इसके इसके बीच की ज्ञात कर लेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, प्लस का वन हो जाएगा और बटे दो हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर एक बटे दो हो जाएगा, जो कि एक और माइनस एक के बीच की संख्या होगी। तो इस प्रकार से बीच की चाहे जितनी संख्या ज्ञात करनी हो आप आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। सिर्फ आपको करना क्या है, जो बीच की संख्याएं आती जाएं उनके बीच की संख्या निकालते जाइए। पहली बार में आपको क्या करना है, पहली बार में जो दो परिमेय संख्याएं दी हुई हैं उनको जोड़ करके दो से भाग करना है और फिर जितनी आय आती जाएं उन्हीं के बीच की संख्याएं हमको ज्ञात करना है और जो है इस प्रकार से परिमेय संख्याएं हमको बीच की पता होती चली जाएंगी। तो इस प्रकार से बीच की संख्याएं ज्ञात की जा सकती हैं। यहाँ पर तो सिर्फ जो है बताना था कि माइनस एक और एक के बीच में कितनी परिमेय संख्याएं प्राप्त की जा सकती हैं, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा अनंत। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ग तीस चालीस का मध्य बिंदु वर्ग चिन्ह है। तीस चालीस का मध्य बिंदु हमको ज्ञात करना है। तो देखिए मध्य बिंदु कैसे ज्ञात करेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा मध्य बिंदु बराबर, मध्य बिंदु बराबर देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर इन दोनों को जोड़ लेंगे, यानी कि जो उच्च सीमा है और जो निम्न सीमा है इन दोनों को जोड़ लेंगे और जोड़ करके दो से भाग कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए तीस और चालीस से जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा, सत्तर हो जाएगा, सत्तर बटे दो हो जाएगा। फिर यहाँ पर सत्तर को दो से भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा, पैंतीस, पैंतीस दूना सत्तर होता है, तो यहाँ पर पैंतीस हो जाएगा। तो यही मध्य बिंदु हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस टाइप का क्वेश्चन भी किया जा सकता है, यानी कि कोई भी वर्ग अंतराल अगर इस तरीके से दिया हुआ है तो हम क्या करेंगे, अपर लिमिट और लोअर लिमिट दोनों को जोड़ करके दो से भाग कर देंगे तो वहां पर हमको मध्य बिंदु पता चल जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वांग समता की शर्तें क्या हैं। सर्वांग समता की शर्तें क्या है। देखिए यहाँ पर एक शब्द थोड़ा सा छूटा हुआ है कि त्रिभुज की सर्वांग सर्वांग समता की शर्तें क्या हैं। तो देखिए त्रिभुज की सर्वांग समता की शर्तें क्या होती हैं वो यहाँ पर हमको लिखना है। तो देखिए त्रिभुज की तीनों भुजाएं बराबर होनी चाहिए, पहली सर्वांग समता है। देखिए साइड, साइड मीन्स क्या होता है, भुजा। तो साइड साइड साइड, यानी कि दो त्रिभुज मान लीजिए दिए हुए हैं और दोनों त्रिभुज की अगर तीनों भुजाएं, तीनों भुजाएं बराबर हैं तो क्या हो जाएगा, सर्वांगसम त्रिभुज हो जाएगा। और दूसरी देखिए शर्त क्या है, दूसरी शर्त है एंगल साइड एंगल, इस तरीके से, यानी कि जो है एंगल मीन्स क्या होता है, एंगल मीन्स होता है कोण। तो दो कोण एक भुजा बराबर हो तो दोनों त्रिभुज क्या होंगे, सर्वांगसम त्रिभुज होंगे। और इसी तरीके से तीसरी शर्त है, देखिए साइड एंगल साइड, यानी कि दो भुजा और एक कोण बराबर हो तो दोनों त्रिभुज क्या होंगे, सर्वांगसम त्रिभुज होंगे। तो ये तीनों शर्तें जो हैं सर्वांगसम त्रिभुज की, ये ये तीनों शर्तें आप लोगों को अच्छे से रटी होनी चाहिए। देखिए तीनों भुजाएं अगर बराबर हों तो त्रिभुज क्या होंगे, सर्वांगसम त्रिभुज होंगे। अगर दो कोण एक भुजा बराबर होगी तो त्रिभुज क्या होंगे, त्रिभुज सर्वांगसम त्रिभुज होंगे। और अगर दो भुजा और एक कोण बराबर होगा तो दोनों त्रिभुज क्या होंगे, सर्वांगसम त्रिभुज होंगे। तो इस प्रकार से ये सर्वांगसमता की शर्तें हो जाएंगी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है under root two, under root four और फिर माइनस फोर का अंडर रूट है, फिर देखिए पॉइंट टू का अंडर रूट है, में परिमेय संख्याएं हैं, यानी कि इसमें कौन कौन सी संख्या परिमेय संख्या है ये हमको बताना है। यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए इसको कैसे करेंगे। यहाँ पर देखिए under root two, under root four और फिर अंडर रूट पॉइंट फोर और अंडर रूट पॉइंट टू दिया हुआ है और इसमें हमको परिमेय संख्या निकालना है कि परिमेय संख्या कौन सी है। तो देखिए परिमेय संख्याएं कौन सी होती हैं, जितनी भी पूर्णांक संख्याएं होती हैं वह सभी जो है परिमेय संख्याएं होती हैं। ये मैं कई बार आप लोगों को बता चुका हूं कि जितनी भी पूर्णांक संख्याएं होती हैं, यानी कि जीरो से लेकर के अनंत तक प्लस की तरफ और जो है जीरो से लेकर के अनंत तक माइनस की तरफ जितनी भी पूर्णांक संख्याएं होती हैं वह सब क्या होती हैं, परिमेय संख्याएं होती हैं। तो यहाँ पर देखिए अंडर रूट टू का वर्गमूल नहीं निकाला जा सकता, इसलिए ये परिमेय संख्या नहीं होगी। और यहाँ पर अंडर रूट फोर का वर्गमूल निकाला जा सकता है, यानी कि अंडर रूट फोर का वर्गमूल क्या होगा, तो देखिए अंडर रूट फोर का वर्गमूल होगा टू। तो यहाँ पर इस प्रकार से इसका वर्गमूल निकल आएगा और टू के बटे में एक लिखा जा सकता है, तो ये क्या हो जाएगी, ये एक परिमेय संख्या हो जाएगी। तो यही इसका आंसर हो जाएगा। बाकी ना तो इसका जो है वर्गमूल निकाला जा सकता है और ना तो इसका वर्गमूल निकाला जा सकता है। तो इस प्रकार से अंडर रूट फोर ही इसका आंसर हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन 2015 में पूछा गया था और प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो जितने प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन हैं वो आप लोग जरूर अच्छे से रट लेना, क्योंकि एक बार आप लोग पेपर दे चुके हो और देख चुके हो कि किस टाइप का पेपर आता है और कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस प्रकार से आप लोग जो है अच्छे से अब की बार तैयारी करके जाइए, क्योंकि अब की बार हो सकता है पेपर थोड़ा टफ हो जाए, तो आप लोग एकदम बेहतरीन तैयारी करके जाइए जिससे कोई प्रॉब्लम पेपर देने में ना हो। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है तैंतीस पॉइंट तीन दो आठ में अंक दो का स्थानीय मान होगा। देखिए पॉइंट के बाद इस तरीके से संख्याओं को नहीं पढ़ते, जैसे यहाँ पर 328 इसको पढ़ा जा सकता है, लेकिन पॉइंट के बाद एक एक संख्या पढ़ते हैं, तो इसलिए यहाँ पर 328 नहीं कहना है। तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, तैंतीस पॉइंट तीन दो आठ में अंक दो का स्थानीय मान होगा। तो देखिए ये क्वेश्चन कैसे लगेगा, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं, जो पॉइंट के पहले संख्याएं होती हैं उनका स्थानीय मान बहुत ही आसानी से ज्ञात किया जा सकता है और सभी लोगों को पता भी होगा। लेकिन जो पॉइंट के बाद संख्याएं होती हैं उनका स्थानीय मान थोड़ा सा स्टूडेंट को करने में दिक्कत होती है। तो यहाँ पर आप लोग अच्छे से समझ लीजिए। देखिए यहाँ पर पॉइंट के बाद इकाई, दहाई, सैकड़ा इस तरीके से अंक चलते हैं। तो जो जिस स्थान पर है उसका स्थान जो है उसका स्थानीय मान क्या हो जाएगा। जैसे यहाँ पर इकाई के स्थान पर तीन है तो इसका स्थानीय मान क्या हो जाएगा, तीन को एक से गुणा कर देंगे, इकाई के स्थान पर है तो एक से गुणा कर देंगे, तीन आएगा, यानी कि इसका स्थानीय मान तीन हो जाएगा। और तीन का स्थानीय मान क्या हो जाएगा, तीन का दस से गुणा करिए, यानी कि दहाई के स्थान पर है तो दस से गुणा करिए तो इसका स्थानीय मान क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा। अगर इसके आगे कोई और अंक होता सैकड़े के स्थान पर तो सौ से गुणा कर देते, जितना आता उसका स्थानीय मान वही हो जाता। तो ये काम इधर जो है पॉइंट के पहले जो संख्याएं हैं इसमें करना है, लेकिन जो पॉइंट के बाद संख्या है उनका स्थानीय मान कैसे ज्ञात करते हैं, तो देखिए यहाँ पर जो इकाई के स्थान पर यहाँ पर संख्या होती है, यानी कि पॉइंट के बाद इकाई के स्थान पर जो संख्या होती है उसको क्या करते हैं, दस से भाग करते हैं, क्योंकि ये दसवां भाग होता है या दसवें स्थान पर ये संख्या होती है, क्योंकि ये पॉइंट तीन है, यानी कि तीन को दस से भाग करेंगे तभी तो पॉइंट तीन आएगा। तो वही काम यहाँ पर हमको करना है कि यहाँ पर पॉइंट के बाद जो पहला स्थान होता है उसको दस से भाग करना है, जो आए वही उसका स्थानीय मान हो जाएगा। पॉइंट के बाद दूसरे स्थान पर जो संख्या है उसको सौ से भाग करना है। इसी प्रकार से तीसरे स्थान पर जो संख्या है उसको एक हज़ार से भाग करना है। इसी प्रकार चाहे जहां चाहे जितनी संख्याएं दे दी जाएं आप आसानी से उनका स्थानीय मान निकाल पाएंगे। यानी कि यहाँ पर पहले स्थान पर दस से शुरू करना है, दस से भाग करिए, फिर सौ से भाग करिए, फिर एक हज़ार से, फिर दस हज़ार से, इस तरीके से आप चाहे जो संख्या दी जाए भाग करके उसका स्थानीय मान निकाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर तीन का अगर स्थानीय मान पूछा जाता इस वाले तीन का पॉइंट के बाद वाले, तो इसका स्थानीय मान पॉइंट तीन हो जाता है। दो का पूछा गया है यहाँ पर तो दो का क्या हो जाएगा, पॉइंट जीरो टू हो जाएगा। आठ का आठ का पूछा जाता है तो यहाँ पर क्या हो जाता है, पॉइंट जीरो जीरो आठ हो जाता है। तो इस प्रकार से जो है यहाँ पर दो का स्थानीय मान क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो दो, यानी कि जिस स्थान पर वो संख्या है उस स्थान पर ही रहेगी और उसके पहले जितने स्थान हैं उस स्थान पर आप जीरो लिख दीजिए तो वही उसका स्थानीय मान हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह छोटी सी छोटी संख्या ज्ञात करो जिसे पंद्रह, अट्ठारह और अड़तालीस से भाग देने पर प्रत्येक अवस्था में तीन शेष बचे। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। वह छोटी सी छोटी संख्या ज्ञात करो जिसे पंद्रह, अट्ठारह और अड़तालीस से भाग देने पर प्रत्येक अवस्था में शेष तीन शेष बचे।
देखिए इस टाइप के क्वेश्चन पढ़ने के बाद आप लोग ये तो समझ जाते हो कि इसमें या तो जो है लासा ज्ञात करना है या तो मासा ज्ञात करना है, लेकिन लासा ज्ञात करना है कि मासा ज्ञात करना है ये हम कैसे डिसाइड करें। तो इसके लिए देखिए यहाँ पर जैसे लिखा हो छोटी सी छोटी संख्या, तो जब छोटी सी छोटी संख्या आ जाए, ये शब्द आ जाए, तो समझ लीजिए वहाँ पर हमको क्या ज्ञात करना है, लासा ज्ञात करना है। और जब आ जाए बड़ी से बड़ी संख्या तो समझ लीजिए हमको क्या ज्ञात करना है, मासा ज्ञात करना है। दूसरी ट्रिक ये है कि जैसे कहा गया है यहाँ पर कोई संख्याएं दी हुई हैं, उन संख्याओं से भाग देने पर, यानी कि जो संख्या आए उसको हमको भाग देना है, तब समझ लीजिए हमको क्या करना है, लासा ज्ञात करना है। यानी कि दी हुई संख्याओं से वो संख्या बड़ी आएगी, और बड़ी संख्या क्या आती है, लासा जो होता है वो दी हुई संख्याओं से हमेशा बड़ा आता है, और जो मासा होता है वो दी हुई संख्याओं से छोटा आता है। तो जब कहा जाए कि दी हुई संख्याओं से पूरा पूरा विभाजित हो जाए तो समझ लीजिए कि हमको क्या ज्ञात करना है, लासा ज्ञात करना है। और जब कहा जाए कि दी हुई संख्याओं को पूरा पूरा विभाजित कर दे तो इसका मतलब क्या है कि जो संख्या आएगी वो दी हुई संख्याओं से छोटी होगी, इसका मतलब हमको क्या ज्ञात करना है, मासा ज्ञात करना है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को आप समझ लेते हैं कि वह छोटी सी छोटी संख्या ज्ञात करो जिसे पंद्रह, अट्ठारह और अड़तालीस से भाग देने पर प्रत्येक अवस्था में तीन शेष बचे। तो यहाँ पर हमको क्या करना है, सबसे पहले इन संख्याओं का हमको लासा ज्ञात करना है, और लासा ज्ञात करेंगे तो जो लासा आएगा वो इन संख्याओं से पूरा पूरा विभाजित हो जाएगा। ये सभी लोगों को पता होगा कि जो लासा आता है वो दी हुई संख्याओं से पूरा पूरा विभाजित हो जाता है। लेकिन यहाँ पर कहा गया है कि भाग देने पर प्रत्येक अवस्था में तीन शेष बचे, यानी कि इन संख्याओं से जब हम भाग दें तो भाग देने पर प्रत्येक अवस्था में तीन शेष बचे। तो देखिए जो हमारा लासा आएगा उसमें हम तीन जोड़ दें, तो जब हम तीन जोड़ देंगे तब इन संख्याओं से अगर हम भाग देंगे तो क्या होगा कि प्रत्येक अवस्था में जो है तीन शेष बच जाएगा। चाहे इस संख्या से भाग दें, चाहे इससे भाग दें, चाहे इससे भाग दें, हर स्थिति में क्या होगा, भाग देने पर तीन शेष बच जाएगा, क्योंकि जो लासा आएगा वो पूरा पूरा विभाजित होगा और जब उसमें तीन जोड़ दिए हो तो निश्चित रूप से जो है इन संख्याओं से भाग देने पर तीन शेष बचेगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा आप लोग ध्यान दे लो तो ये क्वेश्चन कोई भी कठिन नहीं है, तुरंत आप लोगों का क्वेश्चन ये हल हो जाएगा। तो देखिए कैसे इसको करेंगे, तो सबसे पहले पंद्रह, आठ और अड़तालीस का लासा ज्ञात कर लेंगे। तो यहाँ पर हम भाग विधि से आप लोगों को बता रहे हैं, पंद्रह, अट्ठारह और अड़तालीस का लासा ज्ञात करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इसको दो से काटेंगे तो यहाँ पर पंद्रह हो जाएगा। देखिए पंद्रह कटेगा नहीं इसलिए यहाँ पर पंद्रह उतार लेंगे। फिर यहाँ पर नौ दूनी अट्ठारह हो जाएगा। फिर यहाँ पर देखिए दो दूना चार और दो चौको आठ हो जाएगा। फिर दो से काटेंगे तो यहाँ पर पंद्रह ऐसे उतर आएगा, नौ भी ऐसे उतार लेंगे। फिर यहाँ पर देखिए बारह दुन्ना चौबीस हो जाएगा। फिर यहाँ पर दो से काटेंगे तो यहाँ पर देखिए पंद्रह ऐसे उतार लेंगे, नौ भी उतार लेंगे और फिर दो छक्का बारह हो जाएगा। फिर दो से काटेंगे तो यहाँ पर देखिए पंद्रह को ऐसे उतार लेंगे और नौ को भी उतार लेंगे और यहाँ पर दो तिहाई छः हो जाएगा। अब यहाँ पर इसको तीन से काटेंगे क्योंकि अब दो से कोई संख्या नहीं कटेगी, तो यहाँ पर तीनों पच्चीस पंद्रह हो जाएगा, तीन त्रिक्का नौ हो जाएगा और तीन एक कम तीन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए तीन को तीन से एक बार और काट लेंगे इसको, तो यहाँ पर देखिए पाँच को ऐसे उतार लेंगे और यहाँ पर तीन एक कम तीन हो जाएगा, यहाँ भी एक हो जाएगा। अब इसको पाँच से कैंसिल कर लेंगे तो यहाँ पर पाँच एक कम पाँच हो जाएगा और यहाँ भी एक और यहाँ भी एक हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये इसके समझ लीजिए गुणनखंड हो जाएंगे, यानी कि इन संख्याओं को विभाजित करने पर ये हमको अभाज्य गुणनखंड मिले। अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर इनका लासा ज्ञात कर लेंगे। तो देखिए लासा क्या हो जाएगा, इन्हीं संख्याओं का जो गुणनफल आएगा वो गुणनफल इन संख्याओं का लासा हो जाएगा। तो देखिए इनका गुणनफल क्या हो जाएगा, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे पाँच। तो देखिए इनका गुणा करेंगे तो यहाँ पर दो दुन्ना चार, चार दुन्नी आठ, आठ दुन्नी सोलह और सोलह पंचे अस्सी हो जाएगा और फिर तीन त्रिक्का नौ हो जाएगा और नौ का देखिए अस्सी से गुणा करेंगे तो देखिए नौ अट्ठे बहत्तर हो जाएगा और फिर यहाँ पर एक जीरो आगे हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, सात सौ बीस हो जाएगा। अब देखिए सात सौ बीस हमारा जो आया है वो क्या आया है, इन संख्याओं का लासा आया है। तो इन संख्याओं का लासा तो हमको ज्ञात नहीं करना था, हमको क्या ज्ञात करना था कि हमको वह छोटी सी छोटी संख्या ज्ञात करनी है जिसे पंद्रह, अट्ठारह और अड़तालीस से भाग देने पर प्रत्येक अवस्था में तीन शेष बचे। तो यहाँ पर ये लासा हम ज्ञात कर लिए हैं, लेकिन अब हम क्या करेंगे, अतः वो अभीष्ट संख्या बराबर, वो अभीष्ट संख्या बराबर यानी कि जो संख्या जिस संख्या को इन संख्याओं से भाग देने पर तीन शेष बचे वो संख्या कौन सी हो जाएगी, तो यहाँ पर सात सौ बीस प्लस तीन कर देंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, सात सौ तेईस हो जाएगा और यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ही आसानी से किए जा सकते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, कापियों की वह छोटी सी छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जो तीन, छः, बारह व पंद्रह बंडलों में अलग अलग किंतु बराबर बराबर बांटी जा सके। कई बार ये क्वेश्चन करवाया गया है और देखिए दो हज़ार बीस में जो पेपर कैंसिल हो चुका है उसमें क्वेश्चन आया नहीं है, तो जो आगे पेपर आप लोगों का होगा तो उसमें इसको आने के ज़्यादा चांसेज हैं, इसलिए इस क्वेश्चन को आप लोग जरूर क्लियर कर लीजिएगा। और देखिए दो हज़ार सोलह में सेकंड सेट में पूछा भी गया है क्वेश्चन, तो देखिए इसको कैसे करेंगे।
कापियों की वह छोटी सी छोटी संख्या, देखिए छोटी सी छोटी संख्या कहा गया है तो यहाँ से आप लोगों को पता चल गया होगा कि हमको क्या ज्ञात करना है। जो संख्याएं दी हुई हैं इनका हमको लासा ज्ञात करना है। तो देखिए इनका लासा क्या हो जाएगा, जो तीन छः बारह और पंद्रह यानी कि ये संख्याएं दी हुई हैं, तो हम इनका सबसे पहले क्या करेंगे, लासा ज्ञात करेंगे। तो देखिए तीन छः बारह और पंद्रह, तो देखिए इनका लासा क्या हो जाएगा, सबसे पहले हम इनको दो से भाग करेंगे। तो देखिए यहाँ पर तीन को ऐसे उतार लेंगे, यहाँ पर दो तीन छः हो जाएगा, यहाँ पर दो छक्का बारह हो जाएगा, पंद्रह नहीं कटेगा तो इसको ऐसे उतार लेंगे। फिर यहाँ पर देखिए दो से इसको कैंसिल करेंगे तो यहाँ पर तीन नहीं कटेगा, ऐसे उतार लेंगे। फिर यहाँ पर देखिए दो तीन छः हो जाएगा, फिर यहाँ पर पंद्रह ऐसे उतार लेंगे। फिर आप तीन से इनको काटेंगे तो तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन हो जाएगा और तीनों पच्ची पंद्रह हो जाएगा। अब पाँच से इसको काट लेंगे तो यहाँ पर एक हो जाएगा, यहाँ भी एक हो जाएगा, यहाँ भी एक हो जाएगा और यहाँ भी पाँच एक कम पाँच हो जाएगा। अब देखिए अब हम क्या करेंगे, इनका लासा ज्ञात करेंगे। तो लासा क्या होता है, इन्हीं संख्याओं का गुणनफल इसका लासा हो जाएगा। तो दो गुणे दो गुणे तीन गुणे पाँच हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दो दूना चार, चार तीन बारह और बारह पंचे साठ, यानी कि साठ एक ऐसी संख्या होगी जो इन सभी संख्याओं से पूरी पूरी विभाजित हो जाएगी। और यहाँ पर हमको ज्ञात क्या करना था कि कापियों को, कापियों की वह छोटी सी छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जो तीन छः बारह व पंद्रह बंडलों में अलग अलग किंतु बराबर बराबर बांटी जा सके। तो देखिए यहाँ किताबों की एक ये संख्या जो होगी साठ, ये साठ संख्या किताबों की जब होगी तब इन सभी के जो है जो दी संख्याएं हुई, जो दी हुई संख्याएं हैं इन सभी संख्याओं को अलग-अलग बंडलों में जो है विभाजित किया जा सकता है। यानी कि अगर तीन से इसको भाग करेंगे तभी पूरा कट जाएगा, छः से करेंगे तब भी, बारह से करेंगे तब भी और पंद्रह से करेंगे तब भी। तो इस प्रकार से साठ ही इसका आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है गुणनखंड विधि से चौबीस, चालीस और चौंसठ का लाशा और माशा ज्ञात कीजिए। देखिए कई बार मैं आप लोगों को भाग विधि से जो है बता चुका हूँ लाशा और माशा ज्ञात करना, लेकिन कुछ स्टूडेंट जो है कमेंट कर रहे थे कि सर गुणनखंड विधि से बता दीजिए, तो इसीलिए ये क्वेश्चन मैं आप लोगों के समक्ष लेकर आया हूँ कि देखिए गुणनखंड विधि से भी आप लोग सीख लीजिए। देखिए जब गुणनखंड विधि दिया हो तब आपको गुणनखंड विधि से करना है, या भाग विधि दिया हो तो आपको भाग विधि से करना है, लेकिन जब कुछ दिया ना हो तो आपको जो आसान लगे उस विधि से आप लासा या मासा ज्ञात कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब कोई विधि दी हुई हो कि इस विधि से आपको ज्ञात करना है तो निश्चित रूप से फिर उसी विधि का प्रयोग करना है, क्योंकि दो विधियों से गुणनखंड किए जाते हैं, भाग विधि और गुणनखंड विधि। तो यहाँ पर देखिए गुणनखंड विधि से हम करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, चौबीस के गुणनखंड करेंगे। तो देखिए चौबीस के गुणनखंड क्या होंगे, तो देखिए दो दुन्ना चार दुन्नी आठ, दो दुन्ना चार दुन्नी आठ त्रिक चौबीस, यहाँ पर ये हो जाएंगे चौबीस के गुणनखंड। और फिर हमको चालीस के गुणनखंड करने हैं। तो देखिए चालीस के गुणनखंड क्या हो जाएंगे, दो दुन्ना चार दुन्नी आठ और आठ पंच चालीस, तो ये हो जाएंगे चालीस के अभाज्य गुणनखंड। और फिर हमको चौंसठ के गुणनखंड करने हैं। तो देखिए चौंसठ के गुणनखंड क्या हो जाएंगे, दो दुन्ना चार दुन्नी आठ दुन्नी सोलह दुन्ना बत्तीस दुन्ना चौंसठ, तो ये हो जाएंगे चौंसठ के गुणनखंड। जो लोग ऐसे मौखिक ना कर पाएँ तो वो लोग इस तरीके से भी कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे चौबीस के गुणनखंड हमको करना है तो यहाँ पर देखिए दो एक कम दो और दो दुन्ना चार हो जाएगा। फिर दो से करेंगे तो देखिए दो छक्का बारह हो जाएगा। फिर दो से करेंगे तो दो तिहाई छः हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये गुणनखंड हो जाएंगे, दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन। यहाँ पर देखिए दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन इस तरीके से लिखा गया है। तो इस प्रकार से चौबीस के, चालीस के, चौंसठ के जो है अलग अलग इनके गुणनखंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने ऐसे मौखिक ही आप लोगों को बता दिया है। तो यहाँ पर देखिए ये इसके गुणनखंड हो जाएंगे। अब हमको देखिए क्या करना है, लासा और मासा इनका ज्ञात करना ज्ञात करना है। तो यहाँ पर इसी के द्वारा जो है हम इसका लासा और मासा ज्ञात कर लेंगे। तो सबसे पहले लासा इनका देख लेते हैं। तो देखिए लासा क्या होता है, लासा जो गुणनखंड या कह लीजिए जो अभाज्य गुणनखंड दिए होते हैं उनमें जो कॉमन हो उसको भी एक बार लिखते हैं और जो कॉमन ना हो उसको भी एक बार लिखते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये दो कॉमन मिल रहा है तो इसको भी लिख लेंगे, ये दो कॉमन मिल रहा है इसको भी लिख लेंगे, फिर ये दो कॉमन मिल रहा है इसको भी लिख लेंगे। फिर यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये तीन जो है दो एक्स्ट्रा हैं, जो यहाँ पर तीन देखिए यहाँ पर दो दिए हुए हैं ये एक्स्ट्रा है तो इनको भी लिख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए तीन बार दो को लिख लेंगे। उसके बाद फिर ये तीन एक्स्ट्रा दिया हुआ है तो इसको भी लिख लेंगे। फिर ये पाँच एक्स्ट्रा दिया हुआ है इसको भी लिख लेंगे। यानी कि जो कॉमन हो उसको एक बार लिखते हैं और जो कॉमन ना हो उसको भी एक बार लिखते हैं। अब इनका क्या करेंगे, अब इनका गुणनफल ज्ञात कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दो दुन्ना चार, चार दुन्नी आठ, आठ दुन्नी सोलह और सोलह पंचे अस्सी हो जाएगा। तो यहाँ पर अस्सी लिख लेंगे। देखिए दो दुन्ना चार दुन्नी आठ दुन्नी सोलह और सोलह पंचे अस्सी। अब यहाँ पर इतना बचा है तो तीन दुन्नी छः और छः दुन्नी बारह, यानी कि यहाँ पर अस्सी गुणे बारह हो जाएगा। अब बारह अट्ठी छियानवे हो जाएगा। तो यहाँ पर बारह अट्ठी छियानवे यानी कि नौ सौ साठ हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से नौ सौ साठ इसका हो जाएगा मासा, तो सॉरी नौ सौ साठ इसका हो जाएगा लासा। तो ये लासा निकल आया। अब हमको निकालना है मासा। तो देखिए इसका मासा क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए मासा देखिए जो कॉमन होगा वही मासा होता है। तो यहाँ पर देखिए जो संख्याएं कॉमन मिल रही हैं या कह लीजिए जो अभाज्य गुणनखंड कॉमन मिल रहे हैं वही लिखेंगे, बाकी जो कॉमन नहीं मिल रहे हैं उसको नहीं लिखेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये दो सभी में कॉमन है तो इसको लिख लेंगे।
फिर ये दो सभी में कॉमन है, इसको लिख लेंगे। और फिर देखिए ये दो सभी में कॉमन है तो इसको लिख लेंगे। और फिर देखिए यहाँ पर जो है ये तीन जो दिए हुए हैं दो, ये ऊपर नहीं है, ये तीन नीचे नहीं है और ये पाँच इसमें और इसमें नहीं है। तो इस प्रकार से अब बाकी जितने भी गुणनखंड हैं उनको छोड़ देंगे। तो यहाँ पर मासा क्या हो जाएगा, दो दुन्ना चार, चार दुन्नी आठ, यानी कि आठ ही इसका मासा हो जाएगा। तो इस प्रकार से लासा और मासा गुणनखंड विधि से आसानी से ज्ञात किया जा सकता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है समीकरण टू एक्स प्लस फाइव बराबर एक्स प्लस सात को हल कीजिए। समीकरण टू एक्स प्लस फाइव बराबर एक्स प्लस सेवन को हल कीजिए। तो देखिए इसको कैसे हल करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस समीकरण को नीचे उतार लेंगे। तो यहाँ पर टू एक्स प्लस फाइव बराबर हो जाएगा x प्लस सात और फिर देखिए यहाँ पर x वाले पद एक तरफ कर लेंगे और जो अचर पद है उनको एक तरफ कर लेंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स और देखिए ये x यहाँ पर प्लस का इधर जाएगा माइनस का हो जाएगा, तो यहाँ पर माइनस का x हो जाएगा। फिर यहाँ पर देखिए बराबर में सात है और इसको इधर पक्षांतर करेंगे तो देखिए इसको इधर पक्षांतर किए तो माइनस का x हो गया और इसको इधर ले जाएंगे तो ये माइनस का पाँच हो जाएगा। अब यहाँ पर टू एक्स में से एक एक्स जाएगा तो कितना हो जाएगा, एक एक्स हो जाएगा। एक देखिए बीजगणित में लिखा नहीं जाता है क्योंकि एक सभी संख्याओं के गुणे में ऑलरेडी होता है तो उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर एक एक्स हो जाएगा और फिर सात में से पाँच जाएगा तो कितना बचेगा, तो यहाँ पर बचेगा दो। देखिए समीकरण को हमको हल करना था, हल करने का मतलब हमको क्या करना था, x की वैल्यू हमको निकालनी थी। तो यहाँ पर x बराबर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो इस प्रकार से यही हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी संख्या में छः जोड़ने पर बीस प्राप्त होता है। किसी संख्या में छः जोड़ने पर बीस प्राप्त होता है तो वो संख्या बताइए। किसी संख्या में छः जोड़ने पर बीस प्राप्त होता है तो वो संख्या बताइए। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन कैसे करेंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले हम मान लेंगे, माना वो संख्या बराबर, माना वो संख्या बराबर, माना वो संख्या बराबर x है। अब यहाँ पर लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार। देखिए प्रश्नानुसार प्रश्न में क्या कहा गया है कि स, किसी संख्या में छः जोड़ने पर, तो देखिए संख्या हम x माने हैं, x में छः जोड़ लेंगे तो कहा गया है किसी संख्या में छः जोड़ने पर बीस प्राप्त होता है। तो यहाँ पर छः जोड़ करके कितना प्राप्त होता है, बीस। तो यहाँ पर बराबर में बीस लिख लेंगे तो वो संख्या बताइए। तो हमको क्या करना है, संख्या x माने हैं यानी कि यहाँ से हम x की वैल्यू निकाल लेंगे और जो आएगी वही क्या हो जाएगी, वो संख्या हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए x बराबर हो जाएगा, इस छः को उधर पक्षांतर करेंगे तो बीस माइनस छः हो जाएगा, तो x बराबर क्या हो जाएगा, बीस में से छः जाएगा तो चौदह हो जाएगा, यानी कि x बराबर चौदह आ गया है। अतः क्या हो जाएगा, अतः वो संख्या बराबर, अतः वो संख्या बराबर चौदह हो जाएगी।
और यही इसका आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी लग जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह। देखिए इसके पहले के क्वेश्चन जो थे वो कल के मॉडल पेपर में हल करवा दिए गए थे, यानी कि दस नंबर तक, और ग्यारह नंबर क्वेश्चन हल करवाया जा रहा था, तो उसी टाइम लाइट चली गई थी, तो इसलिए इसके आगे के क्वेश्चन छूट गए थे जो कि आज के मॉडल पेपर में शामिल कर लिए गए हैं। तो यहाँ पर जो है ग्यारह नंबर क्वेश्चन देख लीजिए आप लोग कि एक गाँव में प्रत्येक संयुक्त परिवार टू एक्स वृक्ष लगाता है। यदि गांव में कुल संयुक्त परिवारों की संख्या तीस एक्स है तो उस गांव में कुल कितने वृक्ष लगाए गए। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम लिख लेंगे कि एक संयुक्त परिवार द्वारा लगाए गए वृक्ष। तो देखिए एक एक संयुक्त परिवार द्वारा कितने वृक्ष लगाए जाते हैं, टू एक्स। तो यहाँ पर टू एक्स लिख लेंगे। फिर देखिए कुल संयुक्त परिवारों की संख्या कितनी है, तो वो है तीस एक्स। अब हमको क्या निकालना है कि गांव में देखिए गांव में कुल कितने वृक्ष लगाए गए। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे गांव में कुल लगाए गए वृक्ष बराबर कुल लगाए गए वृक्ष बराबर, देखिए कुल लगाए गए वृक्ष क्या हो जाएंगे, इन्हीं दोनों का गुणा कर लेंगे। तो यहाँ पर टू एक्स इंटू क्या हो जाएगा, थ्री एक्स। तो देखिए इनका गुणा करेंगे तो यहाँ पर तीस का देखिए दो से गुणा करेंगे तो तीस दुन्ना साठ हो जाएगा, और फिर x का x से करेंगे तो कितना हो जाएगा, x स्क्वायर हो जाएगा। तो इस प्रकार से गांव में कुल लगाए गए वृक्षों की संख्या कितनी हो जाएगी, साठ एक्स स्क्वायर, और यही हमारा हो जाएगा आंसर। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आसानी से किया जा सकता है। अब देख लेते हैं इसके बाद वाला क्वेश्चन। तो देखिए इसके बाद का क्वेश्चन है, दो संख्याओं का योग चौबीस है, दो संख्याओं का योग चौबीस है, उनमें से एक संख्या दूसरी की दो गुनी है, संख्याएं ज्ञात कीजिए। ये भी क्वेश्चन देख लीजिए, दो हज़ार सोलह के सेकंड सेट में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यानी कि दोबारा फिर आ सकता है, तो इसको आप लोग अच्छे से समझ लीजिए। तो देखिए कैसे हल करना है इसको। दो संख्याओं का योग चौबीस दिया है और उनमें से एक संख्या दूसरी की दो गुनी है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले लिख लेंगे कि माना पहली संख्या बराबर, माना माना पहली संख्या बराबर, तो यहाँ पर पहली संख्या मान लेंगे x है, माना पहली संख्या बराबर x है, और क्वेश्चन में कहा गया है कि उनमें से एक संख्या दूसरी की दो गुनी है, तो यहाँ पर हम मान लेंगे तथा दूसरी संख्या बराबर, तथा दूसरी संख्या बराबर, तो देखिए दूसरी संख्या क्या हो जाएगी, इसकी दो गुनी हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर कहा गया है कि एक संख्या दूसरी की दो गुनी है, तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर लिख लेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, तो देखिए प्रश्न में क्या कहा गया है कि दो संख्याओं का योग 24 है, तो यहाँ पर हम संख्याएं मान चुके हैं, एक संख्या x है और दूसरी संख्या क्या है, 2x है, और दोनों संख्याओं का योग कितना दिया हुआ है, 24 दिया हुआ है। तो यहाँ पर x प्लस टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा, 24 हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए टू एक्स में एक एक्स जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा और बराबर कितना है, 24 है। अब यहाँ से x की वैल्यू निकाल लेंगे तो यहाँ पर देखिए जो है 24 बटे कितना हो जाएगा, यहाँ पर देखिए तीन गुणा कर रहा है, इधर जाएगा तो भाग करेगा तो यहाँ पर बटे में तीन हो जाएगा। अब जो है 24 को तीन से भाग करेंगे तो तीन अवटे चौबीस, यानी कि x की वैल्यू यहाँ पर आठ आ जाएगी। अब हमको संख्याएं ज्ञात करनी थी, यानी कि दोनों संख्याएं ज्ञात करनी थी, तो यहाँ पर पहली संख्या क्या हो जाएगी, पहली संख्या बराबर, पहली संख्या बराबर हो जाएगी आठ, क्योंकि x माने थे, और दूसरी संख्या क्या हो जाएगी, दूसरी संख्या बराबर, दूसरी संख्या बराबर, तो देखिए दूसरी संख्या हो जाएगी टू एक्स, यानी कि दो का जो है आठ से गुणा कर लेंगे तो यहाँ पर दो गुणे आठ हो जाएगा, तो यहाँ पर आठ दुना सोलह हो जाएगा, यानी कि एक संख्या आठ हो जाएगी और दूसरी क्या हो जाएगी, सोलह। तो इस प्रकार से यही इसका आंसर हो जाएगा। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो संख्याओं का योग छोटी संख्या के तीन गुने से तीन अधिक है, यदि दोनों का अंतर पाँच है तो संख्याएं बताइए। दो संख्याओं का योग छोटी संख्या के तीन गुने से तीन अधिक है, यदि दोनों का अंतर पाँच है तो संख्याएं बताइए। तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले हम मान लेंगे कि माना पहली संख्या बराबर, माना पहली संख्या बराबर, पहली संख्या बराबर x है तथा दूसरी संख्या बराबर, दूसरी संख्या बराबर, देखिए यहाँ पर कहा गया है कि यदि दोनों का अंतर पाँच है, यहाँ पर अंतर दिया हुआ है, तो एक संख्या हम x माने हैं तो दूसरी संख्या क्या मान सकते हैं, तो देखिए दूसरी संख्या हम मान सकते हैं x प्लस फाइव। तो देखिए यहाँ पर आप लोग अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि बाद में कुछ स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि सर जो यहाँ पर दिया हुआ है अंतर दिया हुआ है और आपने यहाँ पर प्लस कर दिया, तो आप लोगों को यहाँ पर बता दें कि देखिए यहाँ पर कहा गया है कि यदि दोनों का अंतर पाँच है, तो देखिए यहाँ पर एक संख्या हम x माने हैं और दूसरी x प्लस पाँच माने हैं, तो यहाँ पर देखिए दोनों का अगर हम अंतर करेंगे तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, x में से अगर हम घटा दें, देखिए यहाँ पर जैसे x प्लस पाँच दिया हुआ है तो x प्लस पाँच में से अगर हम x को घटा दें तो यहाँ पर देखिए x से x कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर पाँच आ जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए दोनों का अंतर कहा गया है कितना है, पाँच है। तो यहाँ पर देखिए हम x में से जो है यहाँ पर x प्लस पाँच में से x को घटाए हैं तो कितना आ गया है, यहाँ पर देखिए पाँच आ गया है। तो इसीलिए यहाँ पर एक संख्या x माने हैं और दूसरी संख्या x प्लस पाँच माने हैं। अब देखिए आगे कैसे इसको करेंगे।
तो देखिए आगे लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार। तो देखिए प्रश्न में अब क्या कहा गया है कि दो संख्याओं का योग छोटी संख्या के तीन गुने से तीन अधिक है। तो देखिए दो संख्याएं हम मान चुके हैं, पहली संख्या है x और दूसरी है x प्लस पाँच। तो यहाँ पर जो है कहा गया है दो संख्याओं का योग, तो देखिए दो संख्याओं का योग कर दिया गया है। कहा गया है दो संख्याओं का योग छोटी संख्या के तीन गुने से तीन अधिक है। तो छोटी संख्या यहाँ पर कौन सी होगी, x होगी, क्योंकि देखिए इसमें x में प्लस पाँच जुड़ा है, यानी कि x में पाँच जुड़ा है और यहाँ पर x है, तो इसलिए यहाँ पर जो x है यही छोटी संख्या हो जाएगी। तो छोटी संख्या के तीन गुने, तो देखिए छोटी संख्या का तीन गुना कितना हो जाएगा, तीन एक्स हो जाएगा। तीन गुने से तीन अधिक है, तो यानी कि जो संख्याओं का योग है वो इस संख्या के तीन गुने से तीन अधिक है, यानी कि अधिक क्या है, इन संख्याओं का योग तीन अधिक है। तो यहाँ पर इसमें क्या करेंगे, या तो तीन को घटाएंगे तब इसके बराबर लिखा जा सकता है, और या तो देखिए ये तीन अधिक है तो इसको हम तीन अधिक कर दें तब भी दोनों को बराबर में रखा जा सकता है। तो इस प्रकार से ये एक समीकरण बनेगी और इस समीकरण को अब हल कर लेंगे और x की वैल्यू निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए x में x जुड़ेगा तो टू एक्स हो जाएगा, प्लस का फाइव हो जाएगा और बराबर में तीन एक्स प्लस थ्री हो जाएगा। अब x को पक्षांतर कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए थ्री एक्स है, मान लीजिए हम थ्री एक्स को इधर ही रख रहे हैं और इसको इधर पक्षांतर करेंगे तो माइनस का टू एक्स हो जाएगा, और मान लीजिए फाइव को इधर रख रहे हैं और इसको इधर पक्षांतर करेंगे तो फाइव माइनस थ्री हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए थ्री एक्स में से टू एक्स जाएगा तो एक एक्स बचेगा, एक लिखा नहीं जाता इसलिए यहाँ पर सिर्फ एक्स लिखेंगे और पाँच में से तीन को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो इस प्रकार से x की वैल्यू दो निकल आएगी। अब देखिए हमको निकालना क्या है, तो संख्याएं बताइए, यहाँ पर कहा गया है तो संख्याएं जो माने हैं वही आ जाएंगी। अतः पहली संख्या बराबर, अतः पहली संख्या बराबर, तो देखिए पहली संख्या क्या हो जाएगी, दो हो जाएगी, तथा दूसरी संख्या बराबर, तथा दूसरी संख्या बराबर, तो देखिए दूसरी संख्या माने है x प्लस पाँच, तो यहाँ पर x का मान निकला है दो और पाँच उसमें ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच दो सात। तो इस प्रकार से एक संख्या हो जाएगी सात और दूसरी संख्या क्या हो जाएगी, दो, और यही इसका आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ही आसानी से किए जा सकते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है x minus one upon x बराबर थ्री अपान टू, तो x square plus one upon x square का मान ज्ञात कीजिए। देखिए इस टाइप का क्वेश्चन भी परीक्षा में पूछा गया था और यहाँ पर देखिए 2016 में ये आया हुआ क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पर सिर्फ अंतर इतना था कि शायद यहाँ पर जो है प्लस का दो दिया था और बाकी सेम क्वेश्चन इसी तरीके का था। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले हम इसको उतार लेंगे। देखिए x minus one upon x बराबर तीन बटे दो, और फिर क्या करेंगे, फिर दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे। दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, तो यहाँ पर देखिए दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, x minus one upon x का होल स्क्वायर, और इधर क्या हो जाएगा तीन बटे दो का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर देखिए इसका होल स्क्वायर खोलेंगे तो क्या हो जाएगा, a square plus b square और माइनस का टू ए बी, यानी कि two into x into one upon x हो जाएगा, और बराबर इसका स्क्वायर करेंगे तो तीन त्रिक का नौ हो जाएगा बटे दो दूना चार हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा और फिर यहाँ से देखिए बचेगा x square plus one upon x square. इसकी हमको वैल्यू ज्ञात करनी है तो इसको ऐसे ही रखेंगे। और देखिए यहाँ पर बचा माइनस का टू, तो इस माइनस के टू को उधर पक्षांतर कर देंगे तो इधर ये माइनस में उधर जाएगा प्लस में हो जाएगा तो प्लस का टू हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए इसके बटे में चार नहीं है तो हम क्या करेंगे, जोड़ने के लिए यहाँ पर एलसीएम लेंगे। तो देखिए एलसीएम इसका लेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर नौ प्लस चार दूना आठ हो जाएगा और बटे में चार हो जाएगा। अब नौ और आठ को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा, यानी कि सत्रह बटे चार हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए x square plus one upon x square की वैल्यू आसानी से ज्ञात की जा सकती है और इस टाइप के कोई भी क्वेश्चन हो तो इस टाइप से किए जा सकते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है x cube y minus x y cube का गुणनखंड कीजिए। देखिए ये क्वेश्चन भी 2015 में पूछा गया है और आप में भी इसी टाइप का क्वेश्चन आया था। तो जो है उसमें सिर्फ अंतर इतना था कि यहाँ पर क्यूब दिया हुआ है और वहाँ पर जो है पावर में फोर दिया हुआ था, तो यहाँ पर स्क्वायर वाला फार्मूला बनेगा और वहाँ पर क्यूब वाला फार्मूला बना था। बाकी सेम क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन अब की बार आ सकता है क्योंकि वो क्वेश्चन एक बार आ चुका है, तो उसी टाइप का अगर क्वेश्चन लेंगे तो ये क्वेश्चन अब की बार ज़्यादा आने के चांसेज हैं, तो इसको आप लोग जरूर क्लियर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले इन संख्याओं को उतार लेते हैं, x cube y minus x y cube. अब देखिए इसके गुणनखंड करना है तो सबसे पहले देखिए एक्स वाई दोनों में कॉमन मिल रहा है तो एक्स वाई कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पर देखिए अब एक्स स्क्वायर बचेगा और बीच में माइनस है तो माइनस लगा देंगे और यहाँ से एक्स वाई कॉमन में चला गया तो यहाँ से वाई स्क्वायर बच जाएगा और फिर यहाँ पर एक्स वाई हो जाएगा और यहाँ से देखिए a square minus b square का फार्मूला बन रहा है तो यहाँ से a square minus b square का फार्मूला क्या होता है, a plus b a minus b, यानी कि एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और एक ब्रैकेट में ए माइनस बी। तो वही काम यहाँ पर कर लेंगे, एक ब्रैकेट में एक्स प्लस वाई लिख देंगे और एक ब्रैकेट में एक्स माइनस वाई लिख देंगे और यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन हो वो आसानी से किया जा सकता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह, नौ अनुपात एक्स समानुपात एक्स अनुपात सोलह, तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2015 में पूछा गया था और इस टाइप का क्वेश्चन भी परीक्षा में नहीं आया था। इसका मतलब क्या है कि इस टाइप का क्वेश्चन निश्चित रूप से अब की बार पूछा जाएगा। तो ये भी आप लोग अच्छे से समझ लेना कि इस टाइप के क्वेश्चन कैसे किए जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए समानुपात के लिए कंडीशन होती है कि मध्य पदों का गुणनफल और बाह्य पदों का गुणनफल बराबर होता है। तो यहाँ पर वही काम हम करेंगे। यहाँ पर देखिए इसका इसका गुणा कर लेंगे, यानी कि x गुणे x हो जाएगा बराबर इसका इसका गुणा कर लेंगे, यानी कि मध्य पदों का गुणनफल बराबर बाह्य पदों का गुणनफल। तो यहाँ पर नौ गुणे सोलह हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए x x का गुणा क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पर सोलह और नौ का गुणा क्या हो जाएगा, सोलह नौ या एक सौ चौवालीस होता है, तो यहाँ पर एक सौ चौवालीस लिख लेंगे। फिर यहाँ पर x का स्क्वायर हटाएंगे तो इधर रूट लग जाएगा, तो यहाँ पर एक सौ चौवालीस हो जाएगा। अब यहाँ पर x बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ चौवालीस का वर्गमूल बारह होता है, तो यहाँ पर बारह हो जाएगा। तो इस प्रकार से x का मान ही हमको ज्ञात करना था, तो यहाँ पर x का मान बारह आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ही आसानी से किए जा सकते हैं। अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समकोण त्रिभुज के आकार की भूमि का क्षेत्रफल, एक समकोण त्रिभुज के आकार की भूमि का क्षेत्रफल 2480 वर्ग मीटर है। समकोण बनाने वाली एक भुजा की लंबाई 124 मीटर है, तो दूसरी भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। तो देखिए यहाँ पर कहा गया है कि समकोण बनाने वाली एक भुजा की लंबाई 124 मीटर है और दूसरी भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो देखिए समकोण त्रिभुज कुछ इस टाइप का बनता है, यहाँ पर देख लीजिए समकोण त्रिभुज कुछ इस टाइप का बनता है। तो यहाँ पर देखिए समकोण बनाने वाली ये दोनों भुजा हैं, क्योंकि यहाँ पर समकोण त्रिभुज सारी समकोण यहाँ पर बनता है। तो यहाँ पर देखिए ये दोनों भुजाएं क्या हैं, ये समकोण बनाने वाली भुजाएं हैं और इसमें एक भुजा की माप दी गई है 124 मीटर और दूसरी भुजा की माप हमको निकालनी है। तो इसमें कोई भी भुजा आप मान सकते हैं कि वो 124 मीटर है और दूसरी भुजा आपको निकालना है। तो यहाँ पर देखिए समकोण त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है वो भी दिया है। तो यहाँ पर डायरेक्ट हम समकोण त्रिभुज के क्षेत्रफल का फार्मूला लगा देंगे। तो देखिए फार्मूला क्या होता है, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर, तो देखिए समकोण त्रिभुज के क्षेत्रफल का फार्मूला होता है एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई या आधार गुणे लंब कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए एक बटे दो हो जाएगा, आधार की जगह पर हम चाहें तो 124 लिख सकते हैं और चाहें तो ऊंचाई की जगह पर लिख सकते हैं, तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर देखिए 124 हो जाएगा और यहाँ पर देखिए ऊंचाई लिख लेंगे।
और फिर यहाँ पर देखिए समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल भी दिया हुआ है, तो यहाँ पर जो है 2480 जो है यहाँ पर भी लिख लेंगे। अब क्या करेंगे, अब यहाँ पर ऊंचाई को एक तरफ रखेंगे और बाकी संख्याओं को पक्षांतर कर देंगे। तो यहाँ पर ये संख्या इधर पक्षांतर करेंगे तो 2480 ये देखिए यहाँ पर बटे में उधर जाएगी तो गुणे में हो जाएगी, तो यहाँ पर दो जो है वो गुणे में हो जाएगा और ये गुणे में इधर जाएगा, ये भाग में हो जाएगा, तो यहाँ पर 124 हो जाएगा। अब यहाँ पर इसको जो है सरल कर लेंगे तो यहाँ पर 124 दुन्ना 248 होता है, तो यहाँ पर दो आ जाएगा और यहाँ पर एक जीरो है तो एक जीरो बढ़ा लेंगे और फिर यहाँ पर दो है गुणे में तो यहाँ बीस दुन्ना चालीस हो जाएगा, तो यहाँ पर 40 मीटर हमारा आ जाएगा। यानी कि जो दूसरी भुजा आएगी वो 40 मीटर आ जाएगी। वो चाहे आप आधार मान लीजिए और चाहे लंब मान लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर 40 मीटर हमारी दूसरी भुजा आ जाएगी और यही हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री, देखिए three comma five comma x comma nine comma eleven का समांतर माध्य सात है, तो x का मान ज्ञात कीजिए। तो ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा आने के चांसेज हैं, तो ये क्वेश्चन भी आप लोग अच्छे से समझ लेना। देखिए समांतर माध्य का मतलब क्या होता है, औसत समझ लीजिए। जैसे अंक गणित में आप औसत ज्ञात करते हैं, वैसे ही सांख्यिकी में क्या, क्या करते हैं, सांख्यिकी में समांतर माध्य ज्ञात करते हैं। तो यहाँ पर देखिए समांतर माध्य का फार्मूला क्या होता है, तो समांतर माध्य का फार्मूला देख लीजिए। समांतर माध्य बराबर समांतर माध्य बराबर पदों का योग बटे पदों की संख्या होता है फार्मूला इसका, पदों का योग बटे पदों की संख्या, पदों की संख्या। तो देखिए पदों का योग क्या हो जाएगा, तीन प्लस पाँच प्लस एक्स प्लस नौ प्लस ग्यारह हो जाएगा और बटे पदों की संख्या कितनी है, तो देखिए पद पाँच है तो यहाँ पर बटे में पाँच कर देंगे। और समांतर माध्य देखिए दिया हुआ है सात, तो यहाँ पर बराबर में सात लिखते रहेंगे। तो यहाँ पर देखिए पाँच तीन आठ हो जाएगा और यहाँ पर ग्यारह और नौ कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। बीस आठ अट्ठाईस, यानी कि अट्ठाईस प्लस एक्स ऊपर हो जाएगा और बटे में पाँच हो जाएगा। अब यहाँ इसके बटे में एक कर लेंगे और यहाँ पर क्या कर लेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो यहाँ पर अट्ठाईस प्लस एक्स बराबर कितना हो जाएगा, सतो पच्चे पैंतीस हो जाएगा। अब यहाँ पर एक्स को इधर ही रखेंगे और इस अट्ठाईस को इधर पक्षांतर कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए अट्ठाईस प्लस कर रहा है, इधर जाएगा तो माइनस करेगा। तो यहाँ पर एक्स बराबर कितना हो जाएगा, पैंतीस में से अट्ठाईस को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा सात, यानी कि x बराबर सात हमारा मान आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस टाइप के क्वेश्चन भी आसानी से किए जा सकते हैं। तो इस प्रकार से आज के सारे क्वेश्चन समाप्त होते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आज के सारे क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गए होंगे। दोस्तों यदि हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।